DGP DM Awasthi ने निर्देश दिया है कि अब पुलिस मुख्यालय के अफसर भी थानों की जांच के लिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि मुख्यालय के अधिकारियों के लिए कार्यक्रम बनाया जाएगा। यह व्यवस्था राज्य में पहली बार लागू होगी जब मुख्यालय से थाना स्तर की निगरानी होगी।
एक डिस्कशन हो रहा है कुछ अल्टरनेटिव स्ट्रेटजी और नक्सल सिनेरियो में कैसे निपटा जाए, इस पर यह परिचर्चा जारी है।
किस तरीके के सुझाव आए हैं?
अभी उसके डिटेल सुझाव सभी लोग अपने अपने दे रहे हैं और जो नक्सल समस्या है छत्तीसगढ़ की, उसका पर्सपेक्टिव दूसरे एंगल से भी देखने की कोशिश है। उन सभी सुझावों के बारे में बाद में हम आपको ब्रीफ करेंगे, क्योंकि बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जो कि अभी प्रेस को नहीं बताई जा सकती, बट एक हेल्दी डिस्कशन है जो चल रहा है।
तो ये आगे भी चलेगा, ये पहले दौर का है, इससे पहले जिस तरह से बातचीत है क्यों होगा सर?
देखिए, नक्सल समस्या के समाधान के लिए राज्य के मुख्यमंत्री और राज्य की सरकार लगातार प्रयास कर रहे हैं, उसी दिशा में ये एक प्रयास है। अभी मुख्यमंत्री जी ने स्वयं बस्तर जाकर के बहुत से लोगों से मुलाकात की थी और बातचीत की थी, उसी दिशा में ये दूसरा है। आगे भी इस प्रकार की चर्चाएं और परिचर्चाएं होती रहेंगी। किसी भी तरह से नक्सल समस्या का समाधान हो सके, यही प्राथमिकता है सरकार की।
सर, बारिश शुरू हो गई है, किस तरह से जो है ऑपरेशन चलाए जाएंगे?
तो ये सवाल हर साल पूछते हैं। 2016 से मैं नक्सल डीजी हूँ, हर साल बरसात में ऑपरेशंस होते आए हैं। बरसात में भी सफल ऑपरेशंस हुए हैं, इस बार भी उम्मीद है कि यही होगा, बरसात में भी ऑपरेशंस होंगे।
सर, पुलिस भर्ती अभ्यर्थी आज सड़क पर उतर रैली निकाल रहे हैं, तो उनको मांग कब तक रिजल्ट आ सकता?
उनको रैली निकालने की आवश्यकता नहीं है। पुलिस भर्ती के लिए विज्ञापन हुआ था, उसका परीक्षा हुआ है, उसका निर्णय होगा जो उन्हें बताया जाएगा। किसी भी अभ्यर्थी को ये मान लेने का कोई अधिकार नहीं है जब तक रिजल्ट न निकले कि वो सिलेक्ट हो गया। रिजल्ट निकलने के संबंध में सरकार में विचार चल रहा है और जो भी निर्णय होगा सबको बता दिया जाएगा। पुलिस कर्मियों को, जो लोग पुलिसकर्मी की भर्ती में आए उन्हें आंदोलन की राह नहीं पकड़ना चाहिए, ये आवेदन है। और उस पर वो ना भी करते आंदोलन तो भी सरकार का विचार है उस पर, और कुछ न कुछ निर्णय कुछ ही दिनों में सामने आएगा।
For more information, log on to www.glibs.in.